नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातक का यह सप्ताह 26 जून से 2 जुलाई तक कैसा रहेगा, तो आइए जानते हैं। इस सप्ताह आपको नेत्र से जुड़ी कुछ समस्या परेशान कर सकती है, इसलिए आपके लिए बेहतर यही होगा कि धूल भरी या अधिक प्रदूषण वाली जगहों पर जाने से बचें और जितना संभव हो सुबह हरी घास पर नंगे पैर करीब 30 मिनट तक चलें। इससे आपको अच्छे फल प्राप्त होंगे। आपकी चंद्र राशि में बृहस्पति आठवें भाव में मौजूद हैं और घर की जरूरतों को देखते हुए इस सप्ताह आप बिना सही योजना बनाए अपने जीवन साथी के साथ घर के लिए कई कीमती सामान की खरीदारी करते हुए धन खर्च कर सकते हैं। इससे भविष्य में आपके आर्थिक हालात थोड़े तंग हो सकते हैं, साथ ही आपके मानसिक तनाव में भी वृद्धि होगी। घर के खराब या अशांत माहौल की वजह से इस सप्ताह आपका मन कुछ उदास हो सकता है। ऐसे में आपके द्वारा इस समय उठाया गया गलत कदम पारिवारिक वातावरण को और अधिक तनावपूर्ण बना सकता है, इसलिए अपनी ओर से कुछ भी गलत करने से बचें। ये सप्ताह आपके करियर में वृद्धि लेकर आएगा, लेकिन आपको इस बात का खास ख्याल रखने की सलाह दी जाती है कि इस दौरान आप जो भी काम करें उसे अच्छी तरह से देख समझ लें। आपकी चंद्र राशि में शनि छठे भाव में मौजूद हैं और आपको इसके अलावा वरिष्ठ अधिकारियों और सीनियर्स से बात करनी हो तो स्वयं करें, किसी के माध्यम से नहीं, क्योंकि तभी आप अपना बेहतर प्रदर्शन देने में सफल रहेंगे। इस हफ्ते कई छात्रों को अपने कुछ विषयों को समझने में परेशानी महसूस होगी, परंतु बावजूद इसके वो इनसे निजात पाते हुए इसमें भी सफलता अर्जित करने में कामयाब होंगे। ऐसे में इस दौरान उन्हें निरंतर प्रयास करने और अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहने की आवश्यकता होगी। इस सप्ताह काम और दूसरी जिम्मेदारियों का बोझ आपको सामान्य से थोड़ा अधिक व्यस्त कर सकता है।
उपाय: प्रतिदिन ललिता सहस्रनाम का जाप करें। इस वीडियो में बताई गई सारी बातें और दी गई जानकारियां केवल मान्यताओं और ग्रह गोचर से लेकर चंद्रमा तक ही आधारित है, जो कि जीवन में कोई भी फैसला लेने के लिए पर्याप्त नहीं है। आता है कोई भी निर्णय लेने से पहले ज्योतिष से संपर्क करें। किसी भी नुकसान के लिए मेरा चैनल जिम्मेवार नहीं होगा। और दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उम्मीद है आप लोग मेरी बातों से सहमत होंगे। तो दोस्तों, आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय हनुमान।